Arvind kejriwal ने 10 साल पहले 26 जनवरी की परेड को बाधित करने की कोशिश की थी। अब उनका इरादा स्वतंत्रता दिवस को विवादों में घसीटने का है और इसी वजह से जेल कैद arvindkejriwal ने एलजी को पत्र लिखकर कहा कि दिल्ली में तिरंगा तो Atishi Marlena फहराएंगे, लेकिन तिहाड़ जेल प्रशासन ने Kejriwal की इस चिट्ठी को बाहर आने ही नहीं दिया। एलजी को पत्र लिखने के लिए Kejriwal को जमकर फटकार भी लगाई। Kejriwal की यह कोशिश जब नाकाम हुई तो Gopal Rai ने दिल्ली के सामान्य प्रशासन विभाग को पत्र लिखकर कहा कि वो Atishi Marlena के तिरंगा फहराने का इंतजाम करे, लेकिन सामान्य प्रशासन विभाग ने Gopal Rai के पत्र को सिरे से खारिज कर दिया और साफ कर दिया कि Atishi Marlena तिरंगा फहराने के लिए योग्य व्यक्ति नहीं है, इसलिए उन्हें इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती। दिल्ली सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने मंत्री Gopal Rai को लिखी चिट्ठी में कहा कि मुख्यमंत्री arvindkejriwal जेल में हैं और स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराने के लिए उपलब्ध नहीं हैं। इस मामले को ऊपरी स्तर पर संज्ञान में लाया गया और फैसले के लिए प्रतीक्षा की जा रही है। दिल्ली जेल नियम के तहत Gopal Rai ने जिस तरह का कम्युनिकेशन दिया वो उचित नहीं। सामान्य प्रशासन विभाग के इस रुख पर ताजा ताजा जेल से बाहर आए Manish Sisodia ने कहा कि दिल्ली के एलजी विनय सक्सेना से यही उम्मीद की जा सकती है। दिल्ली बीजेपी ने कहा कि arvindkejriwal को जेल से किसी प्रकार का प्रशासनिक निर्देश देने का, पत्र लिखने का अधिकार नहीं। दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि दिल्ली और देश ने arvindkejriwal को 2014 में गणतंत्र दिवस समारोह से कुछ दिन पहले अराजकता फैलाते हुए देखा था और आज 10 साल बाद फिर से खेदपूर्ण है कि अपनी हठधर्मिता से वे दिल्ली के स्वतंत्रता दिवस समारोह को विवादित बनाने पर आमादा हैं। Kejriwal ने कहा है कि कुछ दिन पहले आम आदमी पार्टी के सोशल मीडिया इकोसिस्टम ने फैलाया था कि मुख्यमंत्री arvindkejriwal ने उपराज्यपाल वीके सक्सेना को पत्र लिखकर कहा कि मंत्री आतिशी 15 अगस्त को सरकारी ध्वजारोहण करेंगी। अब तिहाड़ जेल अधीक्षक का एक परिपत्र सामने आया जिससे साफ हुआ कि मुख्यमंत्री Kejriwal हों या कोई अन्य कैदी, वो केवल अपने निजी पारिवारिक विषयों पर ही पत्र जेल से बाहर भेज सकते हैं और किसी प्रकार का शासकीय निर्देश, निवेदन पत्र वह जेल से नहीं जारी कर सकता। जेल अधीक्षक का परिपत्र सामने आते ही मंत्री Gopal Rai ने एक नया भ्रामक पत्र जारी किया कि मुख्यमंत्री के आदेश के अनुसार आतिशी ध्वजारोहण करेंगी, संबंधित विभाग उसकी तैयारी करे। वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि जेल अधीक्षक के परिपत्र से यह साफ है मुख्यमंत्री जेल से कोई शासकीय निर्देश नहीं दे सकते, तो फिर यह भी स्पष्ट है कि Gopal Rai का पत्र असंवैधानिक है, अमान्य है और आतिशी ध्वजारोहण नहीं कर सकती। समझ से परे है कि आखिर क्यों arvindkejriwal स्वतंत्रता दिवस ध्वजारोहण को विवादित कर रहे हैं। बेहतर होता कि जनरल प्रशासन मंत्री Gopal Rai इस पर संवैधानिक विशेषज्ञों और उपराज्यपाल से मशवरा करके संविधान के अंतर्गत मान्य निर्णय होने दें।
कोलकाता के RG medical college and hospital की महिला ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और मर्डर के मामले को लेकर पूरे देश में आक्रोश है। देश भर की स्वास्थ्य सेवा इस घटना के बाद से बाधित है, लेकिन Mamta Banerjee इस मामले में भी सांप सीढ़ी का खेल खेल रही हैं। एक तरफ Mamta Banerjee कहती हैं कि अगर एक सप्ताह के अंदर जांच किसी मकाम तक नहीं पहुंची तो वो मामले की जांच सीबीआई को सौंप देंगे, लेकिन दूसरी तरफ दोषियों को बचाने की कोशिश भी कर रही हैं। Mamta की इस चालाकी को देखते हुए कोलकाता हाईकोर्ट ने मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी और तत्काल जांच के सारे दस्तावेज सीबीआई को सौंपने का आदेश दिया। इतना ही नहीं, हाईकोर्ट ने मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल को दूसरे कॉलेज का प्रिंसिपल बनाए जाने पर Mamta सरकार को फटकारा और उसे तुरंत छुट्टी पर जाने का आदेश दिया। Calcutta High Court ने मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल से कहा कि वो अपने आप छुट्टी पर चले जाएं, वरना कोर्ट आदेश पारित करेगी। इस दौरान हाईकोर्ट ने सुनवाई के दौरान सवाल पूछा कि जब एक छात्र की मौत हुई थी तो फिर उस मामले में प्रिंसिपल की तरफ से कोई शिकायत क्यों नहीं दी गई? ये संदेह को पैदा करता है। कोलकाता रेप एंड मर्डर मामले में Calcutta High Court में कई याचिकाएं दायर की गईं। हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान अदालत ने मुख्यमंत्री Mamta Banerjee की नेतृत्व वाली सरकार से सवाल किया, आप उस प्रिंसिपल को क्यों बचा रहे हैं जिसने नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए मेडिकल कॉलेज से इस्तीफा दिया? दरअसल बंगाल सरकार ने आरजी कर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल रहे डॉक्टर संदीप घोष को Kolkata national medical college and hospital का प्रिंसिपल नियुक्त किया है। डॉक्टर संदीप ने मेडिकल कॉलेज में हुई रेप और मर्डर की घटना की नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा दे दिया था। सरकार ने स्वास्थ्य भवन, स्वास्थ्य विभाग में ओएसडी डॉक्टर सुहिता पाल को आरजी कर मेडिकल कॉलेज का नया प्रिंसिपल नियुक्त किया है। कोलकाता रेप मर्डर केस के सिलसिले में Calcutta High Court में मुख्य न्यायाधीश की खंडपीठ ने कई जनहित याचिकाओं पर सुनवाई की। हाईकोर्ट ने इस बात का जिक्र किया कि डॉक्टर संदीप घोष भले ही प्रशासनिक पद संभाल रहे हैं, लेकिन उनसे सबसे पहले इस पूरे मामले को लेकर सवाल किया जाना था। सरकार की तरफ से पेश हुए वकील से पूछा कि आप उन्हें क्यों बचा रहे हैं, उनका बयान दर्ज किया जाए, वो जो भी जानते हैं उन्हें बताने दिया जाए। चीफ जस्टिस की खंडपीठ ने कोलकाता रेप मर्डर मामले की केस डायरी अदालत के समक्ष दाखिल करने का निर्देश दिया। दरअसल RG medical college and hospital में 9 अगस्त को एक ट्रेनी महिला डॉक्टर की लाश मिली। डॉक्टर के साथ रेप किया गया था और फिर उसकी निर्मम तरीके से हत्या को अंजाम दिया गया। इस रेप कांड को अंजाम देने वाला शख्स कोलकाता police का एक वॉलंटियर था जो अस्पताल में ही तैनात था। अस्पताल के सेमिनार हॉल में आराम कर रही महिला डॉक्टर को अकेला पाकर उसने इस क्रूर वारदात को अंजाम दिया। police ने मुस्तैदी दिखाते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद से देश भर में मेडिकल छात्रों और रेसिडेंट डॉक्टर्स का विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया। उन्होंने मांग की है कि मामले की जांच सीबीआई को सौंपी जाए। मुख्यमंत्री Mamta Banerjee ने कहा कि अगर police रविवार तक केस नहीं सुलझा पाती है तो फिर इसे सीबीआई को ट्रांसफर किया जाएगा। हालांकि इस आश्वासन के बाद भी देश भर के डॉक्टर्स हड़ताल कर रहे हैं, सेवाएं प्रभावित हुई हैं। Bureau report, news of India.
दिल्ली के उपराज्यपाल ने arvindkejriwal के दांव से उन्हीं को मात दे दी। एलजी सक्सेना के हाथों मिली इस करारी शिकस्त के बाद आम आदमी पार्टी में खलबली मच गई। एक तरफ Atishi Marlena, Gopal Rai, Manish Sisodia हैं तो दूसरी तरफ Kailash gehlot. असल में आम आदमी पार्टी ये मानकर चल रही थी कि एलजी Atishi Marlena को किसी भी सूरत में स्वतंत्रता दिवस के मौके पर तिरंगा फहराने नहीं देंगे और ये काम वे खुद करेंगे। इसी सोच के तहत Manish Sisodia ने जीएडी की तरफ से Kejriwal के प्रस्ताव को खारिज किए जाने के बाद कह डाला कि दिल्ली के एलजी से यही उम्मीद कर सकते हैं। तिरंगा फहराने से वंचित की गई आतिशी ने आम आदमी पार्टी का पुराना ब्लेम गेम शुरू कर दिया और कहा कि एक चुनी हुई सरकार को तिरंगा फहराने से रोका जा रहा है, इससे बड़ी तानाशाही और क्या हो सकती है। अब हमें देखना है कि बीजेपी लोकतंत्र के साथ है या तानाशाही के साथ। तिरंगा फहराने पर लगी रोक से भन्नाई Atishi Marlena ने कहा कि 15 अगस्त को हम देश की आज़ादी का जश्न मनाने और आम लोगों की आवाज़ बुलंद करने के लिए झंडा फहराते हैं। 1947 से पहले देश में अंग्रेजों का शासन था और वो अपनी मर्जी से यहाँ शासन चलाते थे। आज दिल्ली की चुनी हुई सरकार को झंडा फहराने के अधिकार से रोका जा रहा है तो लगता है कि दिल्ली में कोई नया वायरस आ गया है। आम आदमी पार्टी जब तक अपने आक्रमण को धार देती, एलजी ने एक झटके में उसकी सारी रणनीति की हवा निकालते हुए इस बात की घोषणा कर दी कि स्वतंत्रता दिवस के मौके पर Kailash gehlot तिरंगा फहराएंगे। दिल्ली सरकार के मंत्री Kailash gehlot को तिरंगा फहराने के लिए एलजी ने नॉमिनेट किया है। ऐसे में अब सवाल ये उठता है कि क्या अब Kejriwal और उनकी पार्टी Kailash gehlot को तिरंगा फहराने से रोक देंगे? क्यों वे Kejriwal की पसंद नहीं है? Kejriwal तो Atishi Marlena को तिरंगा फहराते देखना चाहते थे। ऐसे में अगर Kailash gehlot पर तिरंगा नहीं फहराने का दबाव डाला जाता है तो फिर सरकार के अंदर फूट पड़ने की संभावना बढ़ जाएगी और पहले से ही जर्जर हो चुकी पार्टी को एक और झटका मिलेगा। इससे पहले दिल्ली के सीएम arvindkejriwal ने आतिशी का नाम तय किया था, लेकिन सामान्य प्रशासन विभाग ने इस पर रोक लगा दी। स्टेट लेवल पर होने वाले इस कार्यक्रम की जिम्मेदारी दिल्ली police और गृह विभाग की होती है, इसलिए उपराज्यपाल ने दिल्ली के गृह मंत्री Kailash gehlot को झंडा फहराने की अनुमति दी। इसके पहले सामान्य प्रशासन विभाग ने कहा कि जेल में बंद सीएम दिल्ली की मंत्री को झंडा फहराने के लिए अधिकृत नहीं कर सकते। जीडीए मंत्री Gopal Rai ने विभाग को निर्देश दिया था, मुख्यमंत्री की इच्छा के मुताबिक आतिशी के तिरंगा फहराने की व्यवस्था की जाए। दिल्ली सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने मंत्री Gopal Rai को चिट्ठी में कहा कि मुख्यमंत्री arvindkejriwal जेल में हैं और स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराने के लिए उपलब्ध नहीं है। इस मामले को ऊपरी स्तर पर संज्ञान में लाया गया और फैसले की प्रतीक्षा की जा रही है। दिल्ली जेल नियम के तहत Gopal Rai ने जिस तरह का कम्युनिकेशन दिया वो उचित नहीं है।
आम आदमी पार्टी की अजीब कहानी है। एक नेता जैसे तैसे जेल से बाहर निकलता है तो दूसरा अंदर चला जाता है। पिछले दो सालों से आम आदमी पार्टी में यही सिलसिला जारी है। Manish Sisodia को सशर्त जमानत मिले ज्यादा दिन नहीं बीते कि आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh को कोर्ट ने गिरफ्तार करके लाने का आदेश दे दिया। शराब घोटाला मामले में Sanjay Singh पहले ही छह महीने में जेल में बिता चुके हैं, लेकिन एक दूसरे मामले में कोर्ट ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया। गैर जमानती वारंट इसलिए जारी किया गया क्योंकि Sanjay Singh ने कोर्ट का आदेश नहीं मानते हुए 9 अगस्त को सरेंडर नहीं किया। Sanjay Singh सहित समाजवादी पार्टी के नेता सहित कई लोगों को कोर्ट ने तीन तीन महीने कैद की सजा सुनाई हुई है और इन सबको 9 अगस्त को कोर्ट में सरेंडर करना था, लेकिन Sanjay Singh ने राज्यसभा की कार्यवाही का हवाला देते हुए सरेंडर करने से इनकार कर दिया और कोर्ट से इसके लिए वक्त दिए जाने की मांग कर डाली। Sanjay Singh की इस हरकत से कोर्ट का पारा चढ़ गया और उसने गैर जमानती वारंट जारी कर दिया। अब यूपी police वारंट लेकर Sanjay Singh और समाजवादी पार्टी के Anup Sanda को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करेगी, जहां से सबको जेल भेजा जाना है। अब देखना है कि Sanjay Singh आसानी से police के हाथ लगते हैं या फिर police के साथ भागम भाग वाला खेल करेंगे। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने आप नेता और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh समेत छह लोगों के खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी किया है, जिसमें समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक Anup Sanda का नाम शामिल है। ये आदेश एमपी एमएलए विशेष न्यायाधीश शुभम वर्मा की कोर्ट ने जारी किया है। ऐसे में अब गैर जमानती वारंट जारी किया गया। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता समेत छह लोगों के खिलाफ सुल्तानपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया है। अब इस मामले में 20 अगस्त को सुनवाई होगी। दरअसल ये मामला नगर कोतवाली इलाके के गभड़िया ओवरब्रिज के पास का है, जहां 23 साल पहले 19 जून 2001 को बिजली पानी सहित तमाम जन समस्याओं को लेकर Anup Sanda, Sanjay Singh सहित तमाम लोगों ने प्रदर्शन किया था और इन सभी पर आरोप है कि इन लोगों ने सड़क पर जाम लगाकर विरोध जताया था। इसके बाद तत्कालीन नगर कोतवाली के उपनिरीक्षक ने इन सभी के खिलाफ केस दर्ज किया था। मामला दीवानी स्थित एमपी एमएलए कोर्ट में चल रहा था, जिसमें सुनवाई करते हुए कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh के राष्ट्रीय प्रवक्ता सहित छह लोगों को तीन महीने की सजा और डेढ़ डेढ़ हजार रुपए के जुर्माने का आदेश दिया था। इन लोगों ने स्पेशल सेशन कोर्ट में अपील दाखिल की थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर 9 अगस्त को सरेंडर करने का आदेश दिया था। 9 अगस्त को कोर्ट के पीठासीन अधिकारी छुट्टी पर नहीं थे, लेकिन अब तक इन सभी लोगों ने सरेंडर नहीं किया, बल्कि मौका मांग रहे थे। मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने सख्ती दिखाई और मौका देने से इनकार कर दिया। साथ ही इन सभी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया। Sanjay Singh के चले जाने से पहले ही मुश्किलों में फंसी आम आदमी पार्टी एक बार फिर मुश्किलों में फंस जाएगी।
Mamta Banerjee सहित इंडी गठबंधन के नेताओं का अब तक यही कहना रहा कि ईडी बीजेपी के इशारे पर विपक्षी नेताओं के खिलाफ फर्जी मामले बनाती है और उन्हें गिरफ्तार करती है। लेकिन अहमदाबाद की एक अदालत के फैसले से साबित हो गया कि ईडी किसी के खिलाफ फर्जी मामले दाखिल नहीं करती, बल्कि तथ्यों के आधार पर करती है। मनी लॉन्ड्रिंग के एक ऐसे ही मामले में अहमदाबाद की विशेष अदालत ने TMC सांसद Saket Gokhle के खिलाफ आरोप तय कर दिए हैं। गोखले को सजा बाद में सुनाई जाएगी। गोखले के खिलाफ आरोप तय होने के बाद से इंडी गठबंधन खास तौर से TMC में खलबली मच गई है, क्योंकि Saket Gokhle TMC का ही सांसद है। असल में गोखले ने क्राउड फंडिंग से जुटाए गए धन से सट्टेबाजी और जमकर अय्याशी की थी। विशेष पीएमएलए अदालत ने तृणमूल कांग्रेस के राज्यसभा सांसद और राष्ट्रीय प्रवक्ता Saket Gokhle के खिलाफ आपराधिक आरोप तय किए हैं। अदालत ने प्रवर्तन निदेशालय द्वारा दायर की गई शिकायत के आधार पर अपना फैसला सुनाया। ईडी ने अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में बताया कि अहमदाबाद ग्रामीण के माननीय प्रधान जिला और सत्र न्यायाधीश और नामित विशेष अदालत ने आज तेरह आठ दो हज़ार चौबीस को तृणमूल कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद Saket Gokhle के खिलाफ पीएमएलए 2002 के प्रावधानों के तहत आपराधिक आरोप तय किए हैं। police केस में भी उनके खिलाफ अपराध के आरोप तय किए गए हैं। ईडी ने कहा कि विशेष अदालत ने सीआरपीसी की धारा 309 के तहत गोखले की अर्जी को भी खारिज कर दिया। अर्जी में पीएमएलए 2002 की कार्यवाही को तब तक निलंबित करने की मांग की गई थी जब तक कि अदालत उनके खिलाफ अपराध मामले का फैसला नहीं कर लेती। गुजरात police ने दिसंबर 2022 में क्राउड फंडिंग के जरिए जुटाए गए पैसों का कथित रूप से दुरुपयोग करने के आरोप में Saket Gokhle को दिल्ली से गिरफ्तार किया था। ईडी ने अदालत को बताया कि गोखले द्वारा क्राउड फंडिंग के माध्यम से एकत्र की गई बड़ी मात्रा में धनराशि को सट्टा, शेयर ट्रेडिंग, भोजन और अन्य व्यक्तिगत खर्चों पर बर्बाद कर दिया गया, जो कि देखने में फिजूल खर्ची प्रतीत होती है। हालांकि गोखले ने धन के किसी भी दुरुपयोग से इनकार किया और उसके बाद एक विशेष अदालत ने कथित अनियमितताओं से संबंधित धन शोधन मामले में पिछले साल मई में गोखले को नियमित जमानत दे दी थी। Bureau report, news of India. घोटाले में सिर से पैर तक डूबे Manish Sisodia को सुप्रीम कोर्ट ने सत्रह महीने बाद बेल केस की मेरिट के आधार पर नहीं, बल्कि ट्रायल शुरू होने में हो रही देरी के आधार पर दी है। ये बात Manish Sisodia ज्यादा बेहतर जानते हैं, लेकिन जमानत पर छूटते ही Manish Sisodia ऐसी अदाएं दिखा रहे हैं मानो सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें ईमानदारी का सर्टिफिकेट दे दिया है। सिसोदिया को हफ्ते में दो बार थाने जाकर हाजिरी लगानी पड़ रही है। बावजूद सबके वे दम तो ऐसा दिखा रहे हैं मानो पूरा देश वो जीत लेंगे, लेकिन हकीकत कुछ और है। एमसीडी चुनावों में Manish Sisodia के चुनाव क्षेत्र पटपड़गंज में आम आदमी पार्टी की करारी हार हुई। उसके बाद लोकसभा चुनाव में भी इस इलाके में पार्टी को मात मिली। इसलिए अपनी सीट बचाना Manish Sisodia के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। वैसे Manish Sisodia अब ताबड़तोड़ बैठकें कर रहे हैं और arvindkejriwal की कमी को पूरा करने की कोशिश में जुटे हुए हैं, लेकिन सिसोदिया के एक तरफ Sunita Kejriwal और दूसरी तरफ Sandeep Pathak का घेरा है, जिसके बीच से सिसोदिया को रास्ता बनाना है, क्योंकि Kejriwal ने जेल जाते ही नेताओं की हैसियत के हिसाब से लिस्ट जारी कर दी थी, जिसमें Kejriwal के बाद उनकी पत्नी का नाम Sunita Kejriwal है।
हकीकत ये कि पार्टी की कमान Sunita Kejriwal और Sandeep Pathak के पास है, इसलिए लगता नहीं कि सिसोदिया को पार्टी की कमान सौंपी जाएगी। इसी वजह से सिसोदिया कहते हैं कि उनकी प्राथमिकता विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी को जिताना है। इसके जवाब में पूर्व सीएम Manish Sisodia ने कहा कि पार्टी की ज़िम्मेदारी संभालना प्राथमिकता है और आगामी विधानसभा चुनाव में पार्टी को जिताना है। तिहाड़ जेल से जमानत पर रिहा होने के बाद Manish Sisodia ने कहा कि पार्टी को तय करना है कि उनकी उपयोगिता सरकार में अधिक है या पार्टी में। Manish Sisodia ने अगले साल प्रस्तावित दिल्ली विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा करने के लिए रविवार को पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की। Manish Sisodia ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिल्ली सरकार को सेवाओं के मामले पर नियंत्रण देने के बाद पिछले साल दिल्ली सरकार अधिनियम में संशोधन करके केंद्र सरकार ने एलजी को निर्वाचित सरकार से अधिक शक्तियाँ दे दी हैं और इसकी वजह से अब राजधानी में कामकाज ठप पड़ गया। Manish Sisodia ने कहा कि 2025 का दिल्ली विधानसभा चुनाव जीतने वाली किसी भी पार्टी को इस समस्या का सामना करना पड़ेगा और एलजी के साथ ये लड़ाई लड़नी होगी। उन्होंने कहा कि नौकर शाहों और मंत्रियों के बीच कोई मतभेद नहीं और अधिकारी वास्तव में एलजी से डरे हुए हैं कि इससे पहले Manish Sisodia ने अगले साल प्रस्तावित दिल्ली विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा करने के लिए आम आदमी पार्टी के सीनियर नेताओं के साथ बैठक की थी। उस बैठक में दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज, आतिशी और Gopal Rai सहित आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य Sanjay Singh और Sandeep Pathak भी शामिल हुए। बाद में Sandeep Pathak ने बताया कि बैठक में दिल्ली विधानसभा चुनाव की रणनीति और राष्ट्रीय राजधानी के राजनीतिक हालात पर चर्चा की गई। Bureau report, newsofindia.